समुद्र की तूफानी लेरों में एक जहाज के डूबने से लेकर शहर के बीचो बीच से एरफोर्स का एक प्लेन कैसे गुजर गया कि सारी चीजे आज आप देखेंगे हमारे इस वीडियो में जिसका नाम है अन्बिलिवेबल मुमेंट्स कॉट अन कैमरा सबसे पहली गटना 19 जनवरी 2021 की है जहां पर एक रश्या का तेल का जहाज बाल्टिक समुद्र में फस गया 19 जनवरी को इस समुद्र में बहुती जबर्दस तूफान चल रहा था समुद्र की लहरे लगातार जहाज के उपर गिर रही थी हर लहर बड़ी से बड़ी होती जा रही थी लेकिन तभी एक बहुत बड़ी लहर आई और उसने पूरे जहाज को पाने में डूबा दिया लेकिन किसमत से जहाच पे सभी लोग तटके पास में पहुँच जाते हैं और सभी लोगों की जान बच जाती है और ये वीडियो इस जहाच के समुद्र में डूबने से पहले का है दोस्तो और शेलिया का ब्रिजबन शहर गुमने फिरने और त्याहरों के लिए काफी जादा चर्चा में रहता है लेकिन 22 सितम्बर 2021 को यहाँ पर एक ऐसा नजरा देखने को मिला जिसने सब को चौका कर रख दिया यहाँ एक C-17 ग्लोब मास्टर एयर प्लेन एक प्रोग्राम के तैयारी के लिए रियरसल कर रहा था जिसमें कि यह विशाल का एयर प्लेन ब्रिजबन शहर की बड़ी बड़ी बिल्डिंगों के बीच में बिल्कुल पास में से होकर गुजरता है और बिल्डिंग्स में मौजूद लोगों ने जब इस प्लेन को इतना पास से देखा तो उन सब के होश उड़ गए क्योंकि यह प्लेन काफी ज़्यादा नीचे उड़ रहा था यह विडियो इंटरनेट पर आते ही काफी ज़्यादा वाइरल भी हुआ और कहीं सारे लोग इस तरीकी के स्टन्ट से नाराज भी हुए क्योंकि एक छोटी सी गलती कहीं सारे लोगों की जान ले सकती थी दोस्तों एक तुफान के समय पर किसी एरप्लेन में होना बहुत ही खतरनाक होता है यही बात ब्रिटिश एरवेज की फ्लाइट में बैठे लोगों को 2020 में एक्सपरियंस करने को मिली जब एक प्लेन की लेंडिंग को उसके उतरने के समय पर एक सेकेंड पहले ही कैंसल कर दिया गया दोस्तों यह दिन था 28 अगस्त का जब एरिक नाम की एक शक्तिशाली तुफान के वज़े से काफी तेज हवा और बारिश आ रही थी जब यह बोईंग 787 एर प्लेन रन्वे पर लेंडिंग करने वाला था उसी समय पर पाइलेट को पता चला कि हवा काफी तेज है और वो प्लेन की सेफ लेंडिंग नहीं करवा पाएंगे इसलिए वो तुरंथी प्लेन को फिर से हवा में उड़ा देता है और यह प्लेन भी नीचे उतरते ही उचल कर फिर से हवा में उड़ जाता है पाइलेट की सतरकता के चलते किसी को भी चोट नहीं आती और कुछ देर तक हवा में उड़ने के बाद यह प्लेन अपकी बार सेफ लेंडिंग करता है और सभी पैसेंजर सुरशित बच जाते है यह अगला वीडियो 17 माई 2020 फिल्लेंड का है जहां पर एक आदमी अपने उपर से उड़ रहे एर बस A350 एरो प्लेन की एक वीडियो बना रहा था लेकिन जैसे ही प्लेन थोड़ा आगे जाता है तब यह कड़कती हुई बिजली एर प्लेन पर गिरती है और यह मामला उसके कैमरे में रिकॉर्ड हो जाता है लेकिन दोस्तो एर प्लेन पर बिजली गिरने पर भी कुछ नहीं होता क्योंकि एर प्लेन का डिजाइन ही ऐसा बनाये जाता है कि बिजली गिरने पर ना ही प्लेन के कोई एक्विपमेंट्स कराब होते हैं ना ही किसी पैसेंजर को चोट लगती है और दोस्तों ऐसा तो आजकल के नए प्लेन में होता है लेकिन सन 1963 में ऐसे ही एक बोईंग 707 प्लेन पर बिजली गिरी थी और उसके बाद ये प्लेन क्रैश हो गया था बाद में इन्वेस्टिकेशन करने पर पता चला कि बिजली सीधा एर प्लेन के फ्यूल वाले कंपार्टमेंट के उपर गिरी थी जिस वज़े से प्लेन फट गया और उसके अंदर आग लग गई ये अगला वीडियो 16 सेप्टेंबर 2019 का है जब एक बड़ा सा जहाज बनकर तयार हो गया तो उसे पानी में उतारा जा रहा था लेकिन तबी इस बड़े से विशालकाय जहाज की एक रसी को हटाने के लिए एक वरकर दोड़ता है अगर ये आदमी यहाँ पर एक सेकंड की भी देरी करता तो यह इस बड़े से शिप के नीचे दब जाता और आप देख सकते हैं कि इसी तरीके से विशालकाय जहाजो को स्लाइड करवा कर समुद्र में उतारा जाता है भारत के गुजरात का अलंग शहर जिसे की दुनिया का सबसे बड़ा जहाजो का कबरिस्तान कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर जितने भी जहाज आते हैं ये उनका आखरी सफर होता है और ये दुनिया का सबसे बड़ा शिप्स का जंक्याड है क्योंकि यहां पर दुनिया भर के सारे पुराने जहाजों को लाकर तोड़ दिया जाता है इस समुद्र तर्ट पर जितने भी जहाज है उन्हें यहां पर जान मुझकर टकराय जाता है ताकि वह तूट जाए आप देख सकते हैं कि कैसे एक बड़े से जहाज को तेजी से चला कर यहां पर टकराय जा रहा है ताकि यह शिप भी आसानी से तूट जाए यह विडियो वेनेजुएला के एक कंश्रक्शन साइट का है जहां पर एक 400 तन वजनी क्रेन को एक ट्रक पर डाल कर दूसरी जगे पर ले जाए जा रहा है लेकिन जैसे ही ट्रक डलान से नीचे उतरती है ट्रक के ब्रेक काम नहीं करते और इतना वजन होने की कारण यह पूरा ट्रक नीचे फिसल जाता है और यह 400 तन वजनी मशीन नीचे गिल कर तूट जाती है तो बस दोस्तो आज की वीडियो के लिए इतना ही आपने देखा इतना वीडियो को सबस्क्राइब कर लिए हमारे चैनल की और वीडियो को देखने के लिए इन नीचे दियेगए वीडियो लिंक्स पर क्लिक करें